भारत ऑस्ट्रेलिया मिलकर करेंगे धमाका। ऑस्ट्रेलियाई संसद ने भारत के साथ ट्रेड डील को दी मंजूरी। चीनी बाजार की बजेगी बैंड। ब्रिटेन के साथ भी ऑस्ट्रेलिया ने बढ़ाया हाथ। दोस्तों, बहुत जल्द दुनिया के बाजार की सूरत बदलने वाली है। कभी बाजार के नाम पर चीन की ही गाथा पूरी दुनिया में गाई जाती थी, जिसका चीनी ड्रैगन को बहुत घमंड भी था। लेकिन चीन का ये फितूर अब बहुत जल्द उतरने वाला है। वो ऐसी मात खाने वाला है कि जिसके बारे में उसने सोचा भी नहीं था। ये पटखनी उसे भारत देगा। आज भारत के बाजार का जादू पूरी दुनिया के सिर पर चढ़कर बोल रहा है, जिसका नतीजा ये निकल रहा है कि सब चीन को छोड़कर भारत की तरफ आने लगे हैं और इसका उदाहरण बना है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथोनी अल्बनीज ने भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यानी कि एफटीए को ऑस्ट्रेलिया संसद में पारित कर दिया है, जो भारत के लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है। जिसके बाद ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच व्यापार को लेकर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का रास्ता साफ हो गया है। वहीं ऑस्ट्रेलियाई संसद में कानून पास होने के बाद अब भारतीय व्यापार को ऑस्ट्रेलिया में जबरदस्त फायदा होने की संभावना बन गई है। इसके साथ ही ऑस्ट्रेलिया ने भारत के साथ किया गया अपना वादा भी पूरा कर लिया है। लेकिन इन सबके बीच चीन के बैंड बज गई है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि कैसे भारत चीन के मुंह से एक के बाद एक निवाला छीनता जा रहा है और कैसे भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले इस समझौते से दोनों को फायदा मिलेगा। दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच के संबंध की बात करें तो हाल के सालों में दोनों बहुत नजदीक आए हैं। दोनों देशों के नेता लगातार एक दूसरे के यहाँ आ जा रहे हैं और बड़े निवेश के समझौते भी हो रहे हैं। दोनों की नजदीकियों का एक रिजल्ट ये रहा कि भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को ऑस्ट्रेलिया की संसद ने मंजूरी दे दी है। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज ने एक ट्वीट के जरिए ये जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते को लागू करने से पहले ऑस्ट्रेलियाई संसद द्वारा मंजूरी की जरूरत थी। दोस्तों, इस समझौते के बाद ऑस्ट्रेलिया और भारत में व्यापार को लेकर क्या बदलने वाला है, इसके बारे में हम जानेंगे। लेकिन उससे पहले आप ये जान लें कि ये एफटीए है क्या। दरअसल मुक्त व्यापार समझौता दो देशों के बीच व्यापार को आसान बनाने के लिए किया जाता है। इसके अंतर्गत दो देशों के बीच आयात निर्यात किए जाने वाले प्रोडक्ट्स पर custom duty, regulatory law, subsidy और कोटा आदि की सीमा में ढील दी जाती है। जिन दो देशों के बीच ये समझौता होता है, उनकी प्रोडक्शन लागत बाकी देशों के मुकाबले सस्ती हो जाती है, जिससे आपसी व्यापार बढ़ता है। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री ने भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर संसद में कानून पारित होने की घोषणा उस वक्त की है जब वो अगले साल मार्च महीने में भारत के दौरे पर आने वाले हैं। उन्होंने इंडोनेशिया के बाली में आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की थी और भारत के साथ ट्रेड एग्रीमेंट के जल्द पारित होने की घोषणा की थी।
और उन्होंने ये वादा पूरा भी कर दिया। ऑस्ट्रेलियन प्रधानमंत्री ने कहा कि मैंने भारत के प्रधानमंत्री मोदी से भी मुलाकात की, जहां हमने ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच घनिष्ठ आर्थिक सहयोग समझौते को अंतिम रूप देने पर चर्चा की थी, जिसे हम ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच आर्थिक संबंधों के विस्तार के लिए बहुत महत्वपूर्ण मानते हैं। उन्होंने कहा कि हम आने वाले साल के मार्च में भारत में एक व्यापारिक प्रतिनिधिमंडल लेकर जाएंगे और ये एक महत्वपूर्ण यात्रा होगी। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से ये खुशखबरी आने के बाद वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने ट्वीट में कहा कि खुशी है कि भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते को ऑस्ट्रेलियाई संसद ने पारित कर दिया है। उन्होंने कहा कि हमारी गहरी दोस्ती के चलते यह हमारे लिए व्यापार संबंधों को पूरी क्षमता के साथ आगे बढ़ाने और बड़े पैमाने पर आर्थिक वृद्धि को गति देने के लिए मंच तैयार करता है। दोस्तों, इस डील को लेकर पिछले हफ्ते ऑस्ट्रेलियाई व्यापार मंत्री डॉन फेरेल ने कहा था कि भारत के साथ व्यापार समझौता ऑस्ट्रेलियाई सर्विस कंपनियों और ऑस्ट्रेलियाई प्रोफेशनल्स के लिए भारतीय बाजार में प्रवेश करने का एक बड़ा अवसर बनेगा। उन्होंने कहा कि भारत के साथ हुए समझौते से फूड और एग्रीकल्चर, टेक्नोलॉजी और ग्रीन एनर्जी से लेकर हेल्थ, एजुकेशन, सर्विस तक कई क्षेत्रों में ऑस्ट्रेलियाई व्यापार के लिए अद्वितीय विकास अवसर प्रस्तुत करता है। आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया भारत आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते ईसीटीए पर 2 अप्रैल को हस्ताक्षर किए गए थे। ऑस्ट्रेलियाई सरकार के मुताबिक दोनों देशों के बीच हुए इस समझौते से दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती बड़ी अर्थव्यवस्था भारत में ऑस्ट्रेलिया की पैठ को सुरक्षित करेगा और ऑस्ट्रेलियाई व्यवसाय को लगभग डेढ़ अरब उपभोक्ताओं के बाजार में अपने संचालन को अनलॉक या विस्तारित करने की क्षमता देगा। अब दोनों पक्ष आपसी सहमति से फैसला करेंगे कि ये समझौता किस तारीख से लागू होगा। वहीं कस्टमर ऑफिसर इस संबंध में एक नोटिफिकेशन जारी करेंगे। एफटीए लागू होने के बाद कपड़ा, चमड़ा, फर्नीचर, आभूषण और मशीनरी सहित भारत के 6000 से ज्यादा उत्पाद ऑस्ट्रेलियाई बाजार में ड्यूटी फ्री हो जाएंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया भारत का सत्रहवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है, जबकि नई दिल्ली कैनबरा का नवां सबसे बड़ा भागीदार है। 2021 में माल और सेवाओं में द्विपक्षीय व्यापार 27.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर था। वहीं 2 अप्रैल 2022 को दोनों देशों के बीच आर्थिक सहयोग एवं व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे। इस समझौते के तहत ऑस्ट्रेलिया टेक्सटाइल, चमड़ा, आभूषण और खेल उत्पादों समेत पंचानबे फीसदी से ज्यादा भारतीय वस्तुओं के लिए अपने बाजार में शुल्क मुक्त पहुंच प्रदान करेगा। भारत के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया ने ब्रिटेन के साथ ही द्विपक्षीय मुक्त व्यापार समझौते के विधेयक संसद में पेश किए। ऑस्ट्रेलियाई सरकार मौजूदा साल में ही दोनों समझौतों को पूरा करने पर जोर दे रही है।
दोस्तों, ये दोनों विधेयक ऑस्ट्रेलिया के लिए महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि चीनी बाजार के अस्थिर होने के चलते भारत के साथ निर्यात में विविधता लाना जरूरी है, जबकि ब्रिटेन की यूरोपीय संघ को छोड़ने के बाद उसके साथ नया द्विपक्षीय व्यापार समझौता जरूरी हो गया है। व्यापार मंत्री डॉन फेरेल ने कहा कि भारत ने द्विपक्षीय आर्थिक साझेदारी के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को दर्शाया है। उन्होंने कहा कि भारत के साथ मजबूत आर्थिक संबंध सरकार की व्यापार विविधीकरण रणनीति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते को लागू करने से पहले ऑस्ट्रेलियाई संसद द्वारा मंजूरी की आवश्यकता है। भारत में इस तरह के समझौतों को केंद्रीय मंत्रिमंडल मंजूरी देता है। समझौते के तहत ऑस्ट्रेलिया लगभग छियानबे दशमलव चार फीसदी निर्यात मूल्य के आधार पर के लिए भारत को शून्य सीमा शुल्क पहुंच की पेशकश कर रहा है। इसमें कई ऐसे उत्पाद हैं जिस पर वर्तमान में ऑस्ट्रेलिया में चार से पांच प्रतिशत का सीमा शुल्क लगता है। वित्तीय वर्ष 2021-22 में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को 8.3 अरब डॉलर का माल निर्यात और 16.75 अरब डॉलर का आयात किया था। दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों ही अपने रिश्ते बेहतर कर रहे हैं। व्यापार के साथ साथ सांस्कृतिक मोर्चे पर भी भारत और ऑस्ट्रेलिया नजदीकियां बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। भारत से ऑस्ट्रेलिया जाकर पढ़ने वाले छात्रों के लिए वजीफे, फेलोशिप और ग्रांट आदि के रूप में बड़ी सुविधाएं देने का वादा किया गया है। साथ ही भारत के शिक्षण संस्थानों की डिग्रियों को मान्यता देने के लिए एक टास्क फोर्स के गठन का भी ऐलान किया गया है। ऑस्ट्रेलिया में भारत को लेकर जागरूकता बढ़ी हुई दिखती है। इस बात की जागरूकता बढ़ी है कि ऑस्ट्रेलिया की आर्थिक सुरक्षा और प्रतिरोध क्षमता के लिए भारत लंबे समय तक एक बड़ी भूमिका निभा सकता है। इसकी वजह यह है कि भारत के पास विशाल अवसर उपलब्ध हैं। लिहाजा ऑस्ट्रेलिया समझ गया है कि भारत के बारे में सोच समझकर फैसले ना लेना और उसे सिर्फ एक विकल्प समझना उसके लिए नुकसानदेह होगा।